Hello everyone, good morning all of you, welcome to free knowledge. दोस्तों आज 28 मार्च और आज के इस वीडियो में हम 28 मार्च से रिलेटेड करंट अफेयर्स के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। और आज संडे है, उसलिए मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और क्वेश्चंस नंबर्स भी पाँच से आठ कर दिया हूँ और होमवर्क को मिला के नौ है टोटल। सो आपको अटेंशनली इस चीज़ को सुनना है और if you think it should be noted तो आप नोटिस करना चाहिए, क्योंकि ये नोटिस करने वाले चीज़ ना कभी भी फ्यूचर में काम में आ सकते हैं, पलट सकते हैं हम किताब में। तो पहले हम देखते हैं कि आज का विचार में क्या है। थॉट ऑफ द डे, जीत जब जीत की है तब हार हमें क्या हराएगी। ठीक है, जीत जब जीत की है तो मतलब हमको इतना जीत मतलब खुद के ऊपर इतना कॉन्फिडेंस, सिर्फ कॉन्फिडेंस नहीं, कॉन्फिडेंस के साथ हार्ड वर्क भी करना चाहिए, मेहनत जो चीज़ है। अगर सिर्फ कॉन्फिडेंस में रहेंगे तो कॉन्फिडेंस में रह जाएगा। ठीक है, और सपना भी बिस्तर में सोने के देखने की बात नहीं है, क्योंकि उसको ग्राउंड में भी काम करना है, तभी जाके हमको सक्सेस मिल सकता है। ठीक है, तो चलो सबसे पहले आज का क्या है फर्स्ट क्वेश्चन वो देखते हैं। तो चलो आगे बढ़ते हैं। Kurnool airport has been inaugurated recently in which state? Kurnool airport कौन सा राज्य में पहले मतलब उसका इनाग्रेशन किए है? कुर्नूल एयरपोर्ट का इनाग्रेशन अभी हुआ है, answer is option A, Andhra Pradesh. ठीक है, आंध्र प्रदेश में हमारा जो एविएशन मिनिस्टर पुरी है, मतलब जो हरदीप सिंह पुरी और जो chief minister of Andhra Pradesh Jagan Mohan Reddy, ये दोनों मिलके इसको इनाग्रेशन किए हैं। ठीक है, तो अभी ये इनाग्रेशन के बाद आंध्र प्रदेश का ये छठवां एयरपोर्ट बन गया। ठीक है, टोटल पहले कितना था, पाँच था, प्लस ये मिलके हो गया छः। ठीक है, ये हो गया। और इसका क्या है, मतलब कौन सा स्कीम में हुआ क्या है, तो ये हुआ था उड़ान, उड़ान, ठीक है, उड़ान में हुआ था, अंडर उड़ान स्कीम। ये, ये क्या है, उड़े देश की आम नागरिक, इस स्कीम के अंडर ये इनॉग्रेशन हुआ है, मतलब डेवलपमेंट हुआ था और इनॉग्रेशन उनका प्रेजेंस में हुआ था। ठीक है, और अबाउट आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो सीएम कौन है, जगन मोहन रेड्डी है। और इनका जो गवर्नर कौन है, गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, और हम कुछ ये फैक्ट के ऊपर बात करेंगे, फैक्ट के ऊपर बात करेंगे तो देखेंगे कि ये सबसे फास्ट स्टेट है जो बाई लैंग्वेज, इसका स्टेट लैंग्वेज है तेलुगु, तेलुगु के नाम पे ही राज्य बनाए वो है आंध्र प्रदेश। ठीक है, और अभी दो स्टेट हो गया, आंध्र प्रदेश पहले था, अभी जो तेलंगाना और ये हो गया तो उसका हैदराबाद चला गया और इसका अमरावती आ गया। ठीक है, और सबसे मेन चीज़ है कि जो वाई एस राजशेखर रेड्डी है, मतलब जगनमोहन रेड्डी अभी प्रेजेंट है, तो पहले जो थे उनको Skoch chief minister of the year क्या है? S K O C H, Skoch chief minister year of the chief minister of the year award में अवार्ड इसलिए किया गया है कि ये सिलेक्शन हो या ना हो, इन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट और स्कीम्स को लॉन्च करते हैं और उसके ऊपर भी काम करते हैं जो कि सेंट्रली अवार्डेड होते हैं उसलिए। तो ये एक इनिशिएटिव चीज़ है। और आपको ये पता होना चाहिए कि फर्स्ट एनिमल एम्बुलेंस, अभी मैं रिसेंटली कल का वीडियो में देखा था, first ambulance service for animals, मतलब जानवर के लिए एनिमल जो जानवर के लिए जो हमारा एम्बुलेंस सर्विस है उन्होंने ये शुरू किया है। और फर्स्ट स्टेट हैविंग थ्री कैपिटल्स, जो तीन कैपिटल वाला राज्य है, तीन कैपिटल है इसका, ये है हमारा आंध्र प्रदेश। ऐसे बहुत सारे स्कीम्स है, Jagananna Kanuka scheme, Y S R water arts, India's first dog park है हैदराबाद में जो साउथ में है। और ग्लोबल स्मार्ट सिटी इंडेक्स में सबसे फास्ट इंडिया में हुआ था और वर्ल्ड में 85 नंबर में था। ऐसे बहुत सारे स्कीम्स है। सो चलो the next one is in which country the world's first ship tunnel will be built. दुनिया का सबसे पहला शिप टनल कहाँ शुरुआत होगा? तो आपको ये पता होगा कि जो रोड टनल था, जो सुरंग बोलते थे, वो बहुत सारे जगह का तो होता था, ठीक है। और जो सी टनल भी होता था, अभी जैसे इंडिया में हो गया मुंबई में, ऐसे ही समुद्र के अंदर टनल बना रहे, वो कहाँ है? वो है answer is option D, Norway में, ठीक है। जो कि समुद्र के अंदर मतलब टनल बना रहे, फास्ट शिप टनल, ठीक है, समुद्र के अंदर और शिप के लिए, ठीक है। तो ये देखते हैं क्या है नॉर्वे, नॉर्वे और टनल के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। उसमें क्या है, उसका जो लेंथ है कितना है, 1.7 किलोमीटर, 1.7 किलोमीटर है, ठीक है। वो लेंथ हो गया इसका, मतलब जो हमारा टनल का लेंथ टोटल डिस्टेंस हो गया, ठीक है। और हमारा जो कैपेसिटी कितना हो जाएगा इसमें, 16,000 टन है, ठीक है। कैपेसिटी कितना है, 16,000 टन है। टनल का हाइट कितना है, टनल का हाइट है 49 मीटर हाइट है इसका, ठीक है। और हमारा विड्थ कितना है, width 36 metre, 36 metre width है। और इसमें जो हमारा प्रोजेक्ट में कितना मतलब जो प्रोजेक्ट हुआ है, इसमें प्रोजेक्ट हुआ है कि two point eight, two point eight billion kronor, kronor है उनका, जो हमारा जैसे यूनिवर्सल डोनर वो डॉलर चलता है, उनका जो डॉलर चलता है उनका क्रोनर यूज होता है, ठीक है। या हम इसको ये भी बोल सकते हैं कि 460 नॉर्वेजियन उनका जो है नॉर्वेजियन है क्रोन, मतलब क्रोन, क्रोनर जो है क्रोन है, ठीक है। और अभी देखते हैं हम नर-, नॉर्वे के ऊपर अगर डिस्कशन करेंगे तो नॉर्वे, नॉर्वे का अभी human development index, human development index सबसे पहले हुआ था इन द वर्ल्ड, और वर्ल्ड डेमोक्रेसी इंडेक्स में भी सबसे पहले हुआ था, वर्ल्ड डेमोक्रेसी इंडेक्स इसमें भी सबसे पहले था, ठीक है। तो नॉर्वे, नॉर्वे का कैपिटल क्या है? नॉर्वे कैपिटल है ओस्लो है, ठीक है। अभी दूसरे को डिस्कशन करते हैं क्या है। रशिया, रशिया का क्या है? Fast swimming nuclear reactor, Russia swimming nuclear reactor है, ठीक है। और डेनमार्क का देखें तो फास्ट एनर्जी आइलैंड, ठीक है। ये the next one is recently which Indian female player has been ranked first in the ICC T twenty ranking. ICC T twenty ranking में कौन सा हमारे इंडिया का लेडी खिलाड़ी जो है सबसे पहले स्थान में रखा गया है उनको, मतलब फर्स्ट रैंक हासिल किए, वो कौन है? शेफाली वर्मा, जो कि यंगेस्ट है, जिसका उम्र है सत्रह साल है। सत्रह साल में इन्होंने ये दूसरी बार अपन मतलब दूसरी बार होल्ड किया ये रैंक, मतलब दूसरी बार first in the ICC T twenty ranking में आ गए शेफाली वर्मा, जो कि सत्रह साल के, ठीक है। तो इनको हम ये भी बोलते हैं कि क्या बोलते हैं, लेडी सहवाग, लेडी सहवाग बोलते हैं, क्योंकि हमको सबको पता है, मतलब all over, all over the world ये पता है कि सहवाग एक ऐसे हिटर थे जो कि मतलब कम बॉल में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोरिंग कर सकते थे। तो सिमिलरली शेफाली वर्मा आल्सो और लाइक ए सिक्सर आल्सो, तो यही से थे, उसलिए उनको लेडी सहवाग भी बोलते हैं। सत्रह साल में ये चीज़ इन अचीव की है, ठीक है। तो आईसीसी के बारे में डिस्कशन करेंगे तो आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? उन्नीस सौ नौ में एस्टेब्लिश है, दुबई में है, और दुबई कहाँ है? यूएई में, ठीक है। और इनका जो अभी प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है? ये है ग्रेग बार्कले। मैं इसको भी पहले कवर किया हूँ, आपको पता होगा, नहीं तो पहले वाला वीडियो देख लेना। ग्रेग बार्कले है, वो कहाँ के? न्यूजीलैंड के, ठीक है। और हमारा जो सीईओ कौन थे? मनु साहनी थे कुछ अभी। फिर अब जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हमारे इंडिया होस्ट कर रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में इंडिया होस्ट कर रहा है मेंस वर्ल्ड कप है, ठीक है। और वुमेन्स वर्ल्ड कप कहाँ है? इस साल ही होगा लास्ट में, न्यूजीलैंड में होगा, ठीक है। वुमेन्स वर्ल्ड कप होगा न्यूजीलैंड में, वो होगा इंडिया में, ठीक है। तो the next one is international theatre day is celebrated on which date. Theatre day, theatre मतलब आप समझ में पहले, अभी तो आजकल हम जैसे ऑनलाइन मूवी देख रहे हैं ना, पहले वो ऑनलाइन में नहीं था, ऑन ग्राउंड आके करते थे और वो बहुत अच्छा भी लगता है। और नाउ हमारा उड़ीसा में ये चीज़ चल भी रहा है और करंटली ये तो बहुत चल रहा है दिस मंथ में, इन दिस मंथ ये मतलब बहुत फेमस है उड़ीसा में ये चीज़। तो ये कौन सा डेट में हम सेलिब्रेशन करते हैं? ये हमारा Twenty seven March, twenty seven March celebrated कि, किस लिए करते हैं ये? क्योंकि इन 1961 27 मार्च में हमारा एस्टेब्लिशमेंट डे है। किसका? इंटरनेशनल थिएटर डे का एस्टेब्लिशमेंट डे है, ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट डे। उसलिए हम ट्वेंटी सात, twenty seventh March every year हम इंटरनेशनल थिएटर डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। और इसका सिग्निफिकेंस या उद-, इसका उद्देश्य क्या है? लोगों में थिएटर को लेकर जागरूकता लाना और थिएटर की अहमियत याद दिलाना है, ठीक है, ये है इसका थीम है। 24 मार्च को हम क्या करते हैं? 24 मार्च को हम वर्ल्ड टीबी डे सेलिब्रेशन करते हैं, ठीक है। और 22 को, 22 को हम करते हैं world water day, H two O, ठीक है, शॉर्ट में लिख दिया एच टू। और 21 को क्या करते? 21 को करते फॉरेस्ट डे, ठीक है, world forest day. So the next one is India ranked which place in the intellectual property index. Intellectual property index आपको पहले समझना है, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स ये है कि हम अपना बुद्धि, अपना नॉलेज, जो हम कितने वाइज है, ये चीज़ को हम यूज करके हम क्या क्या बना सकते हैं। लाइक रोबोट, जो कि हम रोबोटिक्स करते हैं ना, उसमें हमारा कितना मतलब, हम्म, ह्यूमन ब्रेन पावर है और हम कितना यूज कर सकते हैं और कितना हम बाहर से खरीद सकते हैं। खरीद सकते हैं मतलब दूसरे का जो आइडिया एंड इनोवेशन को हम शेयरिंग करते हैं, वो चीज़ कितना है और हम कितना अपना यूज करते हैं, वो बोलते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, जो कि हमारा बौद्धिक संपत्ति होता है, ठीक है। तो इसको हम हिंदी में बोलते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक, इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स। तो इसमें कौन सा स्थान लिया है? इंडिया लिया है। Answer is option A 40, ठीक है, 40। और आप देखेंगे इसमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इस कहाँ है फिर डब्ल्यू एच ओ का भी उधर ही है, ठीक है। और 53 ये कौन सा रैंकिंग में इंडिया गया था? इंडिया गया था डेमोक्रेसी इंडेक्स में, डेमोक्रेसी इंडेक्स में जो अभी पहले बताया था नॉर्वे था उसमें। और 63 में कौन सा था? Doing business index, doing business index में। और इसमें सबसे पहले देश कौन था? ये था न्यूजीलैंड। 94 में था क्या? ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ठीक है। इसमें सबसे पहले कौन था? बेलारूस, ठीक है, ये है। तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा के इसमें इंडिया है हमारा फोर्टी नाइन्थ में, सॉरी 40 में। और इस्टेब्लिशमेंट ईयर उसका मैं बताना भूल गया था, ये है 1969, ठीक है, 1969। ये पहले तो इसलिए इसे बता दिया था।
Which has been included in the Khelo India Youth Games 2021. Khelo India Youth Games 2021 में हमारा कौन सा चीज़ अभी न्यूली उसको ऐड किया जाएगा? ये है योगासन, मतलब योगासन बाय रामदेव बाबा। हमारा रामदेव बाबा ने जो पहले कंपाइन लगाए थे इसके ऊपर, तो वो चीज़ आज सक्सेस हो गया है। हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है? स्पोर्ट्स मिनिस्टर है किरण रिजिजू ने। इन्होंने अभी इस साल चार न्यू थिंग्स ऐड करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। वो चार नया नया चीज़ मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अभी पहले because due to lack of time. तो हमारा स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू ने ये दोनों के लिए for both male and female, ठीक है, इसमें योगासन में कौन कौन आएंगे? मेल और फीमेल दोनों आएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट यूथ गेम कहाँ होगा? नेक्स्ट यूथ गेम कहाँ होगा हमारा? हरियाणा में होगा। हरियाणा में कहाँ? पंचकुला। हरियाणा में एक डिस्ट्रिक्ट है पंचकुला, उधर होगा next Khelo India youth game, ठीक है। So the next one is, आगे बढ़ते Hola Mohalla festival is celebrated in which state? ये है answer is option A Punjab. Punjab में होला मोहल्ला फेस्टिवल हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें क्या है? इसमें 24 मार्च से 29 मार्च तक इसमें मतलब वो सेलिब्रेशन करते इसका। और इसमें क्या है, सिर्फ पंजाब में नहीं है, पंजाब में मतलब आ, मतलब फॉरेन में भी ये चीज़ आती है जहाँ पे कि सिख वाले रहते तो वो होला मोहल्ला फेस्टिवल को सेलिब्रेशन करते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड जहाँ जहाँ है, और इंडिया में भी चारों तरफ इसको सेलिब्रेशन करते हैं, ठीक है। तो पंजाब, पंजाब का कैपिटल क्या है? चंडीगढ़ है। सीएम कैप्टन अरविंद अमरिंदर सिंह है, ठीक है। और हमारा जो गवर्नर कौन है? गवर्नर कौन है? बीपी सिंह बंदोर, ठीक है। और इसका स्कीम्स के बारे में तो आपको पता ही है, हर घर पानी और हर घर सफाई मिशन था ये। और दूसरा था कि डिजीनेट एप्लीकेशन, ई दाखिल पोर्टल, और ट्वेल्थ के बंदे को मोबाइल, स्मार्ट मोबाइल, स्मार्टफोन देने के लिए गवर्नमेंट ने पहले अनाउंस किए थे। These are the main important schemes and projects by Punjab government. The next one is where is Bihar first rubber dam being built? ये है answer is option B Gaya. Gaya में क्या हो रहा है? इंडिया का पहला रबर डैम बना है। इसका मतलब क्या है? रबर डैम के मतलब इस अगर रबर डैम बना जाएगा इस मतलब जिस सीजन में पानी नहीं था उसमें तीन चार फीट तक पानी उसमें कंजर्व होकर रह सकता है, ठीक है। उसमें जो कि इंडिया का फर्स्ट है ये, ठीक है, ये कंजर्व करने के लिए वाटर को, मतलब एटलीस्ट जितना भी वाटर उसमें रह जाए उसलिए रबर डैम को बना रहे। और बिहार के बारे में, बिहार का कैपिटल क्या है? बिहार का कैपिटल है पटना। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार, ठीक है। और इनका जो गवर्नर फग्गू सिंह चौहान है, ठीक है। और कुछ स्कीम्स के बारे में बात करेंगे तो बिहार का जो ग्लास ब्रिज था हमारा, ग्लास ब्रिज कहाँ है? पहले ग्लास ब्रिज हमारा ईस्टर्न, ईस्टर्न साइड में, ईस्टर्न साइड में हमारा पहला ग्लास ब्रिज है बिहार में। और जो फर्स्ट फीमेल फाइटर पायलट थे कौन? भावना कांत। भावना कांत जो है फर्स्ट फीमेल पायलट थे उसमें, वो, वो she also belongs to Bihar. और वर्ल्ड का लार्जेस्ट हॉस्पिटल, हमारा वर्ल्ड का लार्जेस्ट हॉस्पिटल जो है वो भी हमारा कहाँ है? वो भी बिहार में है, ठीक है। और डॉल्फिन जो जलज सफारी ये भी कहलगांव में बिहार में हुआ था, जो स्कीम जो डॉल्फिन को बचाने के लिए। और birds ringing station north India का वो भी हमारा कहाँ है? बिहार में। और national mission for clean Ganga जो N M C G launched by central government ये। और इंडिया का फर्स्ट एम्स कहाँ है? पटना में। और सेकंड एम्स मध्य का है दरभंगा में हुआ था। और कोरोना के टाइम में हर घर तक, हम्म, जो घर तक फाइबर प्लान ये हुआ था, इसमें भी हमारा बिहार इनिशिएटिव हुआ था। तो these are the most important schemes by government of Bihar. So the today's homework is which union territory was declared TB free. आप सबको पता है टीबी क्या है। TB all over the world मतलब ऐसे खा रहा है कि इंसान हर दिन उसके ऊपर मरता रहता है और इसका इलाज भी इलाज है बट नॉट पंप इतना अच्छे से काम नहीं कर रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, वर्ल्ड में ऐसे हो रहा है, तो इसमें बहुत सारे पॉपुलेशन जो है हमारा इसमें सफ़र कर रहे हैं। तो इसका कौन सा राइट आंसर है? आपने Delhi, Jammu Kashmir, Ladakh and Lakshadweep, which territory has declare TB free, मतलब उधर एक भी टीबी का लक्षण मतलब पेशेंट नहीं है। तो ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। तो लेट्स रिपीट अगेन, मैं आपको रिवीजन करा देता हूँ आज, क्योंकि आज कल संडे, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। Kurnool airport has been inaugurated recently in which state? ये है आंध्र प्रदेश, ठीक है। ये आंध्र प्रदेश का छठवां हवाई अड्डा बन गया है। In which country the world's first ship tunnel will be built? ये है Norway. Recently which Indian female player has been ranked first in the ICC T twenty ranking? ये है शेफाली वर्मा, जिसका सत्रह साल में ये दोबारा इस चीज़ को अचीवमेंट कर लिए है। International theatre day is celebrated on which date? ये है सत्ताईस March. India ranked which place in the international intellectual property index? इसमें है इंडिया फोर्टी में। Which has been included in the Khelo India youth games? इसमें क्या योगासन है। और नेक्स्ट यूथ गेम्स कहाँ हो रहा है? हरियाणा पंचकुला में हो रहा है, ठीक है। और योगासन जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू ने ये ऐड किया और, और एक्स्ट्रा चार ऐड करने वाले इसमें।
Hola Mohalla, Hola Mohalla festival is celebrated in which state? ये है पंजाब में, ठीक है। Where is Bihar first rubber dam being built? ये है गया में। तो आज का ये जो है आपको मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है और कल भी आप, कल तक ये आपने देखना है। और सो गाइस प्लीज़, मैं बहुत मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, तो इस चीज़ का आपको भी वैल्यू रखना चाहिए। तो please see my videos, like, share to your study friends and subscribe my channel to get more and more new videos. और आप देखना ये चीज़ को, और आप लाइक करेंगे तो this is a new motivation for me to make new videos. और तो मैं एनकरेज भी होऊँगा इस चीज़ से कि हाँ मेरा वीडियो बंदा देख रहे हैं और मेरे को मोटिवेशन भी मिलता है इसमें से, तो मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा आपका वीडियो अच्छा बनाने के लिए। So please like, share and subscribe this channel to get new notifications. और अपना स्टडी को कंटिन्यू रखना है, क्योंकि with of study the whole world will face as a darkness, ठीक है। तो हमको पूरा दुनिया अंधेरा अंधेरा लगेगा, इसलिए स्टडी को कंटिन्यू रखना है। Thank you for seeing my video, thank you.